यूट्यूब ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
देहरादून का, जहां पर विभूति ढौंडियाल ढौंडियाल को अंतिम विदाई दी जा रही है। आपको बता दें, Pulwama में आतंकी हमले हुए थे जिसमें कई शहीद हमारे जवान शहीद हुए थे। उनमें विभूति ढौंडियाल भी मुठभेड़ के दौरान शहीद हुए हैं और उनका पैतृक उनका पार्थिव शरीर उनके पैतृक गांव पहुंचा दिया गया है और सैन्य सम्मान के साथ आज उन्हें अंतिम विदाई दी जाएगी, अंतिम संस्कार किया जाएगा। सभी जवान देहरादून से तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं जहां पर विभूति ढौंडियाल के पार्थिव शरीर को अंतिम विदाई दी जा रही है। परिजन, स्थानीय निवासी, सेना के नौजवान सभी विभूति ढौंडियाल के पार्थिव शरीर के साथ मौजूद है। देहरादून से तस्वीरें आप देख सकते हैं, सीधी तस्वीरें दिखाई जा रही है। सभी भावुक है, कहीं ना कहीं शोक की लहर सभी में है। एक दुख है, लेकिन दुख के साथ एक गुस्सा, एक आक्रोश सभी के अंदर है, एक बदले की भावना है जिसमें आतंकी हमले में जवानों पर आतंकी हमला हुआ और जिसमें विभूति ढौंडियाल भी मुठभेड़ के दौरान शहीद हो गए। अब सभी नौजवानों, सेना के जितने भी नौजवान हैं, तैनात हैं देहरादून में और पार्थिव शरीर उनका पहुंचा दिया गया है। अंतिम विदाई दी जा रही है। सीधी तस्वीरें देहरादून से आपको दिखा रहे हैं जहां पर विभूति ढौंडियाल के पार्थिव शरीर को अंतिम विदाई दी जा रही है। सभी गांववासी, स्थानीय लोग, नौजवान, परिजन, सभी में एक शोक की लहर, आंखों में आंसू, सभी भावुक हो गए हैं, लेकिन एक गुस्सा सब में है, एक बदले की आग सब में है। पूरी सेना के नौजवानों के लिए, देशवासियों के लिए और सभी परिजनों के लिए और गांव के जितने भी लोग हैं सभी में कहीं ना कहीं एक भावना उनकी विभूति ढौंडियाल से जुड़ी हुई है, क्योंकि हमारे देश के नौजवान थे जो मुठभेड़ के दौरान शहीद हो गए, अब हमारे बीच में नहीं है, तो एक दुख सब में है, लेकिन कहीं ना कहीं गुस्सा भी है। आपको बता दें, बार बार ये बात मैं कह रही हूं कि सभी स्थानीय लोगों में या फिर सभी देशवासियों में Pulwama आतंकी हमले को लेकर एक गुस्सा है, एक आक्रोश है, एक बदले की भावना झुलस रही है, क्योंकि चोरी छिपे आतंकियों के द्वारा हमले किए गए जिसमें हमारे कई जवान शहीद हुए हैं, जिसमें विभूति ढौंडियाल भी एक थे, जिन्हें अंतिम विदाई दी जा रही है। देहरादून से सीधी तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, जिसमें सैन्य सम्मान के साथ विभूति ढौंडियाल को अंतिम विदाई दी जा रही है और उनका अंतिम संस्कार सैन्य सम्मान के साथ किया जाएगा। पार्थिव शरीर के साथ सेना के सभी नौजवान सम्मान के साथ अंतिम विदाई दे रहे हैं और परिजन, स्थानीय निवासी, गांववासी सभी पार्थिव शरीर का इंतजार कर रहे थे। सबकी भावनाएं विभूति ढौंडियाल के साथ और उनके परिजनों के साथ है। सीधी तस्वीरें देहरादून से आपको दिखा रहे हैं। तो आपको बता दें, Pulwama आतंकी हमले को लेकर विभूति ढौंडियाल मुठभेड़ के दौरान शहीद हुए हैं और आज उनके पार्थिव शरीर को उनके पैतृक गांव पहुंचा दिया गया है और अंतिम विदाई दी जा रही है। सैन्य सम्मान के साथ आज उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। सभी में शोक की लहर है। भावनाएं विभूति ढौंडियाल के साथ सभी गांववासियों की, स्थानीय लोगों की, परिजनों की जुड़ी हुई हैं। सभी भावुक हैं, सबकी आंखों में आंसू, मन में एक गुस्सा और आक्रोश भी है, क्योंकि आतंकियों के द्वारा हमला किया गया जिसमें मुठभेड़ में विभूति ढौंडियाल शहीद हो गए और एक धोखे और छलावे से ये हमला हुआ था जिसमें हमारे कई जवान शहीद हुए। उनमें विभूति ढौंडियाल भी एक थे जो देहरादून के निवासी थे और आज उन्हें अंतिम विदाई दी जा रही है। तिरंगे में लिपटा उनका पार्थिव शरीर उनके पैतृक गांव पहुंचा दिया गया है और सभी सेना के नौजवान उनके पार्थिव शरीर के साथ देहरादून में है और आज सैन्य सम्मान के साथ उनके पार्थिव शरीर को अंतिम विदाई दी जाएगी, अंतिम संस्कार किया जाएगा। तो आपको बता दें, सभी गांववासी उनके पार्थिव शरीर का इंतजार कर रहे थे क्योंकि लोगों की भावनाएं उनसे जुड़ी है। देश के लिए, सुरक्षा के लिए दिन रात मेहनत करने वाले विभूति ढौंडियाल जो दिन रात सेना के लिए सीमा पर तैनात रहते थे और Pulwama आतंकी हमले में मुठभेड़ के दौरान शहीद हो गए, तो उसको लेकर अब स्थानीय निवासियों में एक गुस्सा है, आक्रोश है, एक बदले की भावना है, लेकिन भावुक भी सभी हैं।